तो दोस्तों हम अगला टॉपिक देखेंगे जो है हमारा सुरक्षा वाल्व अर्थात सेफ्टी वाल्व। यह मूवमेंट का एप्लीकेशन जो हमें पढ़ना है उसके अंतर्गत एक टॉपिक है। तो चलिए हम देखते हैं कि आखिर क्या होता है सेफ्टी वाल्व, समझते हैं इसको। सेफ्टी वाल्व जो है यह एक बॉयलर माउंटिंग है। बॉयलर माउंटिंग का मतलब है कि यह एक बॉयलर का सहायक उपकरण है जो ये सुनिश्चित करेगा कि जो बॉयलर है वो सुरक्षित रूप से कार्य करता रहे। तो सेफ्टी वाल्व की सहायता से बॉयलर सुरक्षित रूप से कार्य करता है। तो इसका उद्देश्य क्या होता है सुरक्षा वाल्व का कि बॉयलर में जो भाप बनेगा वो दबाव के कुछ मानों तक आ, कुछ मानों तक सुरक्षित रूप से बना रहे। अब जब जो हमने दबाव वहाँ पे फिक्स किया है, अगर उस दबाव से ज़्यादा हो रहा है दाब, तो क्या करेगा कि जो प्रेशर है उस प्रेशर को छोड़ देगा, रिलीज कर देगा। और इसमें चित्र की सहायता से हम समझेंगे। और सबसे पहले देखिए यहाँ पे जो ये वाला यहाँ पे आपको पाइप या टब की तरह जो ये दिख रहा है, ये है हमारा बॉयलर। इसमें ये ब्लू कलर का जो भाग है इसमें पानी है जो गर्म हो रहा है और ये गर्म पानी यहाँ पे भाप के रूप में इकट्ठा हो रहा है जो इधर से ऊपर की तरफ जाएगा। और ये आपको ये जो गुलाबी कलर की जो संरचना दिख रही होगी ये हमारा वाल्व है और इस वाल्व को ये ऊपर की तरफ उठाने की कोशिश करेगा। और इससे जुड़ा हुआ ये जो है ग्रीन कलर का आपको दिख रहा है, इस ग्रीन कलर वाले भाग को हम कहेंगे लीवर। तो अब अब ये कैसे कार्य करेगा इसको हम थोड़ा सा आगे समझेंगे, लेकिन उससे पहले हम देखते हैं कि जो इसके मुख्य अवयव हैं वो कैसे कैसे एक दूसरे से जुड़े हुए हैं। तो यहाँ पे देखिए कि जैसे हमने नोट भी किया है कि यहाँ पे जो ये वाल्व है, इस वाल्व से जुड़ा हुआ है ये वाल्व सीट। ये जो आपको पिंक कलर का दिख रहा होगा, जो मार्कर की सहायता से हम आपको दिखा भी रहे हैं, इससे जुड़ा हुआ है ये वाल्व सीट। ये जो काले कलर का है ये दोनों साइड में ये हमारा वाल्व सीट हो गया। और वाल्व सीट का ये जो हिस्सा है, ये वाल्व सीट का जो हिस्सा है ये जुड़ा हुआ है इससे, किससे, वाल्व बॉडी से। इस वाल्व बॉडी जो ये आ, ऐसे छायांकित टाइप का चिन्ह करके ऐसे क्रॉस क्रॉस करके बना हुआ है, इससे जुड़ा हुआ है। तो सबसे पहले हम देखेंगे कि ये हमारा वाल्व हो गया। वाल्व पिंक कलर का ये जुड़ा हुआ है वाल्व सीट से, और ये वाल्व सीट जुड़ी हुई है वाल्व बॉडी से। तो तीन चीज़ें हो गई। सबसे पहली चीज़ जो हो गई वो हो गई हमारी वाल्व।
दूसरी चीज़ हमारी हो गई वाल्व सीट, तीसरी चीज़ हमारी हो गई वाल्व बॉडी। अब ये तीनों एक दूसरे से जुड़ी हुई हैं। वाल्व जुड़ा हुआ है वाल्व सीट से, वाल्व सीट जुड़ा हुआ है वाल्व बॉडी से, और वाल्व बॉडी जो है इसका, हाँ, जैसे हम एक हमारे पास चैनल टाइप का सी टाइप का सेक्शन होता है, वैसे उस तरीके से हमारा ये वाल्व बॉडी है। तो ये हम चूँकि इसका जो ये ऊपरी वाला हिस्सा है इसको हम कहेंगे फ्लैंज, और इस आ, पता नहीं आपको शायद नहीं दिख रहा होगा, हम इसे ऊपर कर लेते हैं, ये हो गया फ्लैंज। नीचे वाला सिरा जो है इसे भी हम कहेंगे फ्लैंज, और ये जो बीच वाला भाग है इसे हम कहते हैं वेब, वेब है इसको हम वेब। तो ये जो फ्लैंज है इस पे हम गौर करेंगे, वाल्व बॉडी का फ्लैंज। तो ये जो ब्लैक कलर से ये छायांकित टाइप का जो भाग बना हुआ है इसको मार्कर की सहायता से दिखा रहे हैं, ये भाग जो सी शेप का है, ये जो सी शेप का है ये हमारा हो गया वाल्व बॉडी। वाल्व बॉडी का निचला फ्लैंज जो है वो जुड़ा होता है बॉयलर से। ये हमारा बॉयलर है जैसे हमने बताया अभी, तो बॉयलर से ये नट की सहायता से या वेल्डिंग की सहायता से ये फ्लैंज हमारा जुड़ा हुआ है। किसका फ्लैंज? वाल्व बॉडी का। और इसका जो ऊपरी हिस्सा है, ऊपरा ऊपरी हिस्से वाला जो फ्लैंज है वो नट की सहायता से, जो ये हमारा लीवर है इस लीवर से जुड़ा हुआ है कहाँ? फलक्रम अर्थात आलंब पे। तो यहाँ पे हम इसको फिर से एक बार देखेंगे। सबसे पहले हमारे पास हो गया ये वाल्व, वाल्व जुड़ा हुआ है हमारा किससे? वाल्व जुड़ा हुआ है हमारा ये ब्लैक कलर वाला जो दोनों साइड है इससे वाल्व सीट से, और वाल्व सीट जुड़ी हुई है हमारी वाल्व बॉडी से। वाल्व बॉडी का दो भाग आ, हम करेंगे यहाँ पे, निचला फ्लैंज और ऊपरी फ्लैंज। तो जो ऊपरी फ्लैंज है इससे नट की सहायता से ये हमारे मुख्य जो लीवर है उससे जुड़ा हुआ है, आ, जो फलक्रम अर्थात आलंब पे जुड़ा है। निचला जो हिस्सा है आ, वाल्व बॉडी का वो जो हमारे पास बॉयलर है, बॉयलर से ये नट की सहायता से या वेल्ड की सहायता से यहाँ पे जुड़ा हुआ है। तो ये इसके कुछ पार्ट हो गए। अब चूंकि इसी को हमने यहाँ पे नोट किया हुआ है, देखिए कि वाल्व के वाल्व सीट से वाल्व का वाल्व सीट और इससे जुड़ा हुआ है वाल्व बॉडी जिसका निचला हिस्सा बॉयलर से जुड़ा हुआ है, ऊपरा हिस्सा फलक्रम की सहायता से वाल्व की जो मुख्य छड़ है, जो मुख्य लीवर है उससे जुड़ा हुआ है। अब यहाँ पे एक चीज़, हाँ, वाल्व सीट और वाल्व, यहाँ पे देखिए आप चित्र की सहायता से, यहाँ पे जो ये वाल्व है जिसे हमने पिंक कलर से दिखाया, यहाँ पे चित्र में दिखाया गया है, ये हमारा हो गया वाल्व। और जो ये वाल्व सीट है जो ब्लैक कलर की है, ये जो दोनों हैं, क्योंकि ये मुख्य बॉयलर से जो वाष्प जा रहा है, आ जा रहा है, उसके अंदर का ये भाग है। तो इसमें जंग लगने का जो है, संक्षारण होने का खतरा ज़्यादा है। इसकी वजह से ये जो दोनों पार्ट हैं ये बनाए जाते हैं मिश्र धातु कांसे के। तो जो उसमें जंग के प्रति प्रतिरोधी गुण आ जाता है, जिससे जंग जो है वो जल्दी ये खराब नहीं होगा, जंग नहीं लगेगा। तो ये दोनों भाग जो वाल्व सीट है जो ब्लैक कलर की है ये, और ये जो वाल्व है ये दोनों बने गए, बने हुए हैं किसके, कांसे के। तो अब हम आगे अब देखेंगे, ये पॉइंट हो गया हमारा। बॉयलर में पानी के गर्म होने पर, हाँ अब जैसे कि हमने बताया भी कि ये जो पानी है ये गर्म होगा, तो जब ये गर्म होगा तो वाष्प बन करके ऊपर की तरफ जाएगा। जब ये ऊपर की तरफ जाएगा तो एक निश्चित दाब के लिए ये जो वाल्व है ये फिक्स रहता है और उस दाब तक ये वाष्प को रोक करके रखेगा, और उससे जैसे ही थोड़ा भी ज़्यादा अगर दाब होता है तो ये ऊपर की तरफ उठ जाएगा वाष्प की, वाष्प के कारण। और ये उठेगा तो वाष्प जो है, देखिए ये जो दूसरा कंडीशन है, वाष्प यहाँ पे इकट्ठा हो रहा है और ये जब ज़्यादा दाब हो गया तो ये इसको ऊपर उठा देगा, तो जब ये ऊपर उठा देगा तो वाष्प बाहर की तरफ निकल जाएगा। तो ये दूसरा कंडीशन में हम देख सकते हैं कि अत्यधिक दाब होने के कंडीशन में क्या हुआ कि ये इसको वाल्व को उठा देगा अत्यधिक दाब होने पर, ठीक है। अब देखिए उसके बाद वाल्व, वाल्व जो है वो ऊपर उठने की कोशिश करेगा और वो गैस जो है वो निकल जाएगा। तो यहाँ पे इसका जो कार्य करने का सिद्धांत है उसको हम दो भागों में बांटेंगे, और वो दो भाग कौन-कौन से हैं। पहला कि जब सामान्य दाब होगा तब ये कैसे कार्य करेगा, जब अत्यधिक दाब होगा तब कैसे कार्य करेगा। तो इसमें बिल्कुल सिंपल है। आ, पहले चित्र में जैसे हमने देखा कि जब सामान्य दाब रहेगा तो क्या होगा कि इसी स्थिति में बना रहेगा, ये ऊपर की तरफ नहीं उठ पाएगा। यहाँ पे जो भाप है वो इकट्ठा होता रहेगा यहाँ पे, लेकिन ये इसे उठा नहीं पाएगा। जितना दाब के लिए वो फिक्स किया हुआ है कि इतना तक वो सह सकता है। अगर उसके सहन क्षमता से ज़्यादा हो गया वहाँ पे भाप, तो वो क्या करेगा, वाल्व को ऊपर की तरफ ढकेल देगा और फिर वो बाहर सारा वाष्प निकल जाएगा। और जब वाष्प बाहर निकल जाएगा तो ये वाल्व पुनः अपनी स्थिति में आकर के बंद हो जाएगा, बिल्कुल इस कंडीशन में फिर से आ जाएगा। तो यही दो कंडीशन होते हैं। पहला कंडीशन जब वाल्व वैसे ही बनी रहेगी सामान्य दाब में, और फिर जब दाब अधिक हो जाएगा तो वो वाल्व को उठा देगा और वह भाप जो है, वाष्प जो है वो निकल जाएगा और पुनः अपनी स्थिति में आ जाएगा। तो ये इसका सिद्धांत हो गया। ये कुछ पॉइंट आप लिख सकते हैं। उसके बाद हम इस पे जो प्रश्न आएंगे, जो प्रश्न हल करने होंगे उसको हम आ, अब यहाँ पर देखेंगे। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, चूँकि हमें पता है कि जो सुरक्षा वाल्व है या एक क्या है, उत्तोलक है। तो उत्तोलक है तो यहाँ पे आघूर्ण का सिद्धांत कार्य करेगा, तो आघूर्ण का सिद्धांत हम यहाँ पे लगाएंगे और उसकी सहायता से हम जो सूत्र है वो एक लेकर के आएंगे कि कैसे हम जो यहाँ पे भार कितना फिक्स करेंगे, ये कैलकुलेट करना होता है हमको, कैसे हम करेंगे ये देखते हैं आगे। आघूर्ण के सिद्धांत से, आघूर्ण का सिद्धांत होता है सिग्मा एम बराबर जीरो। तो यहाँ पे आघूर्ण लेने से पहले हम जो कुछ बिंदु हैं, कुछ पॉइंट्स हैं, उनको हम नोट करेंगे। उसके लिए हम क्या करेंगे कि सबसे पहले ये जो चित्र है, इस चित्र को हम यहाँ उठा करके ले आते हैं और इसकी सहायता से समझने की कोशिश करेंगे। अब ये शायद आपको अच्छे से दिख रहा होगा। तो अब हम यहाँ पे कुछ पॉइंट्स जो हैं वो नोट करेंगे, उसके बाद हम आघूर्ण लेंगे। तो चलिए, यहाँ पे हमारे पास हो गया सबसे पहले आ, ये देखिए यहाँ पे मार्कर से हम दिखा रहे हैं आपको, ये W1 जो है ये क्या है, तो W1 ये हमारा, ये जो अभी हमने आपको बताया ये हमारा वाल्व है, तो वाल्व का भार हो गया। उसके बाद हम W2 को लेंगे। देखिए यहाँ पे ये W2 है, तो ये जो ग्रीन कलर से हमारा है ये क्या है, लीवर है, तो ये लीवर का भार हो गया, लीवर का भार। फिर W3, W3 जो है वो गतिशील भार का अंतिम बिंदु है। हाँ देखिए ये जो लीवर है हमारा, इस लीवर पे ये जो हमारा लीवर है, इस लीवर के लास्ट में ये जो आप देख रहे हैं W3 नाम से जो ये भार यहाँ पे लटक रहा है, ये क्या है, जैसे हमने स्टील यार्ड में देखा था कि ये एक चल भार होता है जिसको हम एक स्थान से दूसरे स्थान तक घसका सकते थे, घसका सकते थे, उसी तरीके से ये जो भार है इसको हम एक स्थान से दूसरे स्थान तक दाब के, दाब को एक ऐसे स्पेसिफिक विशिष्ट बिंदु पर स्थापित करने के लिए हम इसको एक स्थान से दूसरे स्थान तक घसका करके एडजस्ट करेंगे। तो ये हमारा गतिशील जो भार है उसका अंतिम बिंदु हो गया। उसके बाद W1 हो गया, W2, W3, उसके बाद और हमारे पास जो पॉइंट है वो है F। ये देखिए यहाँ पे F, ये बिंदु जो है हमारा हो गया फलक्रम या आलंब।
फलक्रम या आलंब। उसके बाद हमारे पास यहाँ पे, हाँ, चूँकि ये जो कुछ इस तरीके से दाब जो है वो इकट्ठा होगा वाष्प, तो यहाँ पे जो तीव्रता रहेगी वो मान लेते हैं कि P तीव्रता का दाब होगा यहाँ पे, तो इसको हम P बराबर लेंगे सुरक्षित दाब तीव्रता, ठीक है। उसके बाद एक और चीज़ हम यहाँ पे नोट करेंगे कि ये जो हमारा वाल्व है, ये जो हमारा वाल्व है, इस वाल्व का जो ये भाग है इसका हमें क्षेत्रफल ज्ञात करना होगा। तो उसका क्षेत्रफल हम जो ज्ञात करेंगे उसको हम नोट करेंगे ए बराबर वाल्व का क्षेत्रफल। तो इतना चीज़ें हमारे पास जब रहेंगी तो हम आघूर्ण लेंगे तो समझ में आएगा हमको। चलिए अब देखिए यहाँ पे जब हम आघूर्ण लेंगे तो बिंदु यफ हमारे पास है, हाँ ये जो बिंदु है हमारे पास इसके सापेक्ष हम आघूर्ण लेंगे तो नोट करेंगे हम बिंदु यफ के सापेक्ष आघूर्ण लेने पर, अब यहाँ पे हम बहुत ही आसानी से इसको करेंगे। देखिए सबसे पहला हम जो कार्य करेंगे वो ये करेंगे कि हमारे पास अगर मान लेते हैं हम आ, या तो यहाँ से लेना शुरू करते हैं डब्लू थ्री से, ये हमारा हो गया भार और लंबवत दूरी ये जो है हमारा इसके बीच की दूरी हम लेंगे एल थ्री, तो डब्लू थ्री से आलंब के बीच की दूरी एल थ्री, तो ये हमारा हो गया। क्योंकि यहाँ पे दिशा का हम ध्यान रखेंगे, इस बिंदु के सापेक्ष ले रहे हैं तो ये हमारा घड़ी की सुई के दिशा में है इसलिए ये निगेटिव होगा, तो minus W three minus W three into L three. फिर से हम इसको रीचेक करेंगे, हाँ W three into L three. फिर उसके बाद जो हमारे पास डब्लू टू है, लीवर का भार है वो यहाँ पे है लग रहा, तो ये डब्लू डब्लू टू और ये दूरी हमारे पास एल टू है आलंब तक की, यहाँ तक की दूरी, तो W two into L two, तो ये हो गया हमारा माइनस डब्ल्यू टू गुणे एल टू माइनस।
ये चूँकि ये भी देखिए यहाँ पे घड़ी के सुई के विपरीत दिशा में है। उसके बाद हमारे पास है ये जो भार है हमारा वाल्व का जो भार डब्लू थ्री हम ले रहे हैं, वाल्व का भार भी यहाँ पे है और ये भी घड़ी के सुई के विपरीत दिशा में है। तो ये हमारा हो गया W one into L one minus W one into L one, ये तीन हमारे पास हो गए भार। अब इनका भार का आघूर्ण। अब इसके बाद हम और देखेंगे एक चीज़, ये किसके बराबर होगा, या एक और यहाँ पे जो है ये जो तीव्रता लग रही है, देखिए ये जो तीव्रता लग रही है ऊपर की तरफ में पी दाब का, इसको हम चेंज करना होगा हमें। तो कैसे चेंज करेंगे, हमारे पास क्योंकि ये जो हमारा है वाल्व का क्षेत्रफल हम ज्ञात करेंगे यहाँ पे, वाल्व का क्षेत्रफल बराबर, क्योंकि ये वाला जो भाग है हमारे पास ये वृत्ताकार है, तो यहाँ पे वृत्त का जो क्षेत्रफल है उसको हम लगाएंगे, वृत्त का क्षेत्रफल। तो यहाँ पे हमारे पास डाया अगर दिया है, आप वृत्त का क्षेत्रफल कैसे भी निकाल सकते हैं, तो अगर हम डायरेक्ट करेंगे तो pi by four into D square हम लगाएंगे यहाँ से, और इससे हमें क्षेत्रफल एरिया मिल जाएगा। तो चूँकि हम जानते हैं कि दाब बराबर P बराबर क्या होता है, फोर्स अपान एरिया, तो यहाँ से हमारे पास जो तीव्रता है वो हमें पता है, हमें P पता है, और यहाँ से जब हम क्षेत्रफल निकालेंगे तो एरिया पता हो गया। एरिया और P दाब दोनों हमें पता है, तो तिरछा गुणा करेंगे तो बल बराबर हमारे पास मिल जाएगा, बल F बराबर दाब गुणे क्षेत्रफल, ठीक है, ये हमारे पास मान आएगा। तो ये जो दाब गुणे क्षेत्रफल है ये कहाँ पे अप्लाई होगा, ये दाब गुणे क्षेत्रफल यहाँ नीचे से इस बिंदु पर ऐसे लग रहा होगा, तो ये यहाँ पे लगेगा ऐसे कुछ, तो यहाँ से ये दूरी जो है ये, ये होगी हमारी इसके अपोजिट में, तो ये होगा प्लस में मान लेते हैं इसको, और इसको ये घड़ी के सुई के विपरीत होगा। तो ये हो गया हमारा दाब अर्थात P into ये हमारा P हो गया और ये हो गया एरिया A। उम्मीद करते हैं आपको दिख रहा हो। P into A ये हो गया हमारा बल गुणे लंबवत दूरी हमारे पास कितना हुआ इस केस में, इस केस में लंबवत दूरी हमारे पास ये दूरी यहाँ पे ये लग रहा है, तो ये दूरी L1, ठीक है, तो ये L1 हम लेंगे। अब आघूर्ण के नियम से ये बराबर हो जाएगा टोटल जीरो के। अब इसको हम हल करेंगे, यहाँ पे हमको जो मान निकालना है वो निकालना होगा W3 निकालना होगा किसी केस में।
तो हमको अगर W3 निकालना है तो हम क्या करेंगे, W3 को अकेले करेंगे, इन सबको हम तीनों को हम उस साइड ले जाएंगे। तो ये हमारे पास P गुणे A into L one बराबर W three into L three, ये भी plus W two into L two plus W one into L one. अब हमारे पास अगर जो भी हमें निकालना होगा उसको हम अकेले करेंगे। मान लेते हैं इसको हमें आ, निकालना है तो ये बाकी सारी चीज़ें इधर आ जाएंगी। P into A into L one minus W two into L two minus W one into L one, ये बटा में आ जाएगा इसके, तो ये हो जाएगा एल थ्री। तो इस तरीके से हम डब्ल्यू थ्री निकाल सकते हैं। जब हम इस पे सवाल बनाएंगे तो चीज़ें ये क्लियर होंगी। तो इस तरीके से हम आघूर्ण लेंगे और मान निकालेंगे। तो सबसे पहले हम इस पे एक प्रश्न देखते हैं, उसके बाद चीज़ें क्लियर होंगी। एक सुरक्षा वाल्व की छड़ का भार 40 न्यूटन है। इसका गुरुत्व केंद्र वाल्व के केंद्र से 90 mm की दूरी पर स्थित है, जो फलक्रम से 80 mm पर है। यदि वाल्व का व्यास और भार 70 mm और 60 न्यूटन हो तो बॉयलर में भाप का दाब 1 न्यूटन पर एम एम स्क्वायर रखने के लिए 750 mm लंबी छड़ के सिरे पर लटकने वाले भार का न्यूनतम मान ज्ञात करना है हमको। तो जैसे हमने अभी जो सूत्र के रूप में निकालने का प्रयास किया आघूर्ण लगाने के बाद, तो हम यहाँ पे जो W3 है इसी का मान हमको ज्ञान ज्ञात करना है कि लंब छड़ के सिरे पर लटकने वाला जो भार है उसी का मान हमको ज्ञात करना है, ये लटकने वाला भार W3। तो जो ये चित्र है इसी चित्र में हम मान रखेंगे और हल करेंगे क्वेश्चन को। देखिए, सुरक्षा वाल्व की जो छड़ है उसका भार, सुरक्षा वाल्व की जो छड़ है तो ये जो छड़ हो गया हमारे पास जो ग्रीन कलर से है, इसका भार अर्थात जो W2 है वो हमको मिलेगा 40 न्यूटन। आ, इसका गुरुत्व केंद्र वाल्व के केंद्र से 90 मीटर की दूरी पर है, मतलब कि हमको यहाँ से यहाँ तक की जो दूरी है वाल्व का केंद्र ये हो गया, और यहाँ से ये जो दूरी है ये हमको दिया हुआ है 90। उसके बाद जो फलक्रम से 80 mm की दूरी पर है, मतलब कि यहाँ से यहाँ तक की दूरी हमको 80 दिया हुआ है। यदि वाल्व का व्यास हमको डाया दिया हुआ है, हाँ, तो डाया ऑफ वाल्व बराबर 70 mm, तो हम इसकी सहायता से पहले क्षेत्रफल ज्ञात कर लेंगे। तो वृत्त का क्षेत्रफल पाई बटा फोर इंटू डी स्क्वायर, हम डायरेक्ट अभ्यास में ही मान रख दे रहे हैं। तो हमको यहाँ पे पाई बटा फोर का मान जीरो दशमलव सात आठ पाँच होता है और डी स्क्वायर जब सत्तर का स्क्वायर करेंगे तो ये कितना आएगा, इसको जब हम कैलकुलेटर की सहायता से हल करते हैं तो देखते हैं हम कितना आता है। दशमलव सात आठ पाँच गुणे सत्ते उनचास डबल जीरो, तो ये आएगा अड़तीस छियालीस दशमलव पाँच। और चूँकि ये मान हमारे पास एम एम में है तो ये हमारा हो गया एम एम स्क्वायर, ठीक है। तो हमारे पास क्षेत्रफल मिल गया। फिर उसके बाद कह रहा है कि यदि वाल्व का भार अर्थात जो ये डब्लू वन है, ये हमारे पास है डब्लू वन बराबर साठ न्यूटन, तो बॉयलर में भाप का दाब, दाब की जो तीव्रता है अर्थात जिसको हमने P से यहाँ पे बताया था कि ये जो यहाँ पे इकट्ठा हो रहा है ये हमारा P से हमने बताया था, तो P बराबर हमारे पास है कितना, वन न्यूटन पर एम एम स्क्वायर, ये है हमारा दाब। चूँकि हम जानते हैं कि दाब बराबर बल बटा में क्षेत्रफल, जैसा कि हमने वहाँ पे भी बताया था, यहाँ पे हमने जो क्षेत्रफल निकाला है वाल्व का वो हमको पता है, तो हाँ हम इसमें मान रखेंगे तो हमारे पास दाब जो है वो कितना है, वन न्यूटन पर एम एम स्क्वायर। तो हमको बल की आवश्यकता होगी, बल बटा में क्षेत्रफल हो गया अड़तीस छियालीस दशमलव पाँच एम एम स्क्वायर। तो जब हम इसको यहाँ पे तिरछा गुणा करेंगे तो हमारे पास जो बल है वो बल का मान कितना आएगा, बल बराबर, इसलिए बल बराबर हमारे पास आएगा, देखिए जब ये गुणा होगा तो ये आएगा न्यूटन में, तो हमको ये मिल गया अड़तीस छियालीस दशमलव पाँच न्यूटन का हमारे पास बल आ गया, ठीक है। अब हमको बल मिल गया है, यहाँ पे हाँ जो ये नीचे की तरफ से जो लग रहा है ये बल हमको पता हो गया। और इसके बाद अब हम हाँ हाँ रखने के लिए 750 mm लंबी छड़ के सिरे पर, अब ये देखिए यहाँ पे जो भार ये डब्लू थ्री है, डब्लू थ्री से ये जो टोटल भार है इसको हम ग्रीन से दिखा देते हैं, यहाँ से लेकर के ये जो भार है ये टोटल भार हमको 750 दिया हुआ है, 750 mm। अब हम आघूर्ण लेंगे बिंदु एफ के सापेक्ष, तो यहाँ पे देखिए चीज़ें क्लियर होंगी। आघूर्ण लेने पर बिंदु एफ के सापेक्ष आघूर्ण, तो जैसे हमने आप यहाँ पे किया था जो ये सिद्ध करते टाइम हमने, तो बिल्कुल हम वैसे ही आघूर्ण लेंगे। W three, W two, W one, सबसे पहले हम डब्लू थ्री से लेंगे, तो यहाँ पे ये डब्लू थ्री हो गया और ये है हमारे पास डब्लू थ्री, ये हमारे पास W3 है तो बल गुणे लंबवत दूरी, ये हमारे पास 750, तो W3 three into सात सौ पचास, चूँकि एंटी क्लॉकवाइज है, सॉरी क्लॉकवाइज है, इसलिए हम क्या लेंगे इसको ऋणात्मक माइनस डब्ल्यू थ्री इंटू सात सौ पचास, ये हो गया। फिर ऋणात्मक W2, देखिए W2 हमारे पास 40 है, 40 गुणे लंबवत दूरी ये हमारा हो गया यहाँ से यहाँ तक और ये यहाँ तक, तो 90 और 80 जोड़ देंगे हम यहाँ पे, तो 40 गुणे 90 प्लस 80, 40 गुणे 90 प्लस 80, ये हो गया हमारा एक। फिर ऋणात्मक लेंगे हम W1, W1 हमारे पास 60 न्यूटन है और यहाँ पे देखिए ये ये वाला, सॉरी दूसरे कलर से आपको दिखा रहे हैं हम, यहाँ पे ये W1 है, इस W1 से यहाँ तक की जो दूरी है वो हमको 80 दिया हुआ है, तो 60 गुणे 80 हो जाएगा ये माइनस 60 गुणे 80, ठीक है। अब इसके बाद ये जो हमारे पास ये नीचे की तरफ से ये जो बल लग रहा है जिसको हमने यहाँ पे चेंज किया, ये बल हमको मिला था अड़तीस छियालीस दशमलव पाँच, तो ये लग रहा है और ये कितने दूरी पर लग रहा है, ये लग रहा है, ये भी यहाँ से यहाँ से जब हम यहाँ की दूरी लेंगे तो ये 80 होगा, तो अड़तीस छियालीस दशमलव पाँच ये प्लस में होगा, अड़तीस छियालीस दशमलव पाँच गुना ये हो गया 80। अब इसको हम बराबर कर देंगे जीरो के। अब हम इसको हल करेंगे और W3 का जो मान है वो हमको मिल जाएगा। तो चलिए इसको हम हल करते हैं। कैलकुलेटर हमारे पास है और ये जो प्लस है इसको ऐसे ही रहने देंगे। सबसे पहले जो आठ आठ सोलह एक सत्रह, तो चालीस गुणे एक सौ सत्तर हो जाएगा ये माइनस डब्ल्यू थ्री इंटू सात सौ पचास माइनस और माइनस आठ छः अड़तालीस सौ, इसको हम गुणा करेंगे तो ये आएगा हमारे पास गुणे अस्सी, तीस सतहत्तर बीस बराबर जीरो, ये हो गया। सत्रह चौका अड़सठ, ये और ये दोनों को हम जोड़ देंगे तो ये हो गया हमारा अड़तालीस सौ माइनस डब्लू थ्री इंटू सात सौ पचास माइनस में आएगा ग्यारह छः सौ प्लस तीस सतहत्तर बीस बराबर जीरो। ये अलग अलग चिन्ह के हैं तो इसमें से घटा देंगे।
तो ये हमारे पास कुछ इतना मान आ जाएगा जो कि होगा प्लस में उनतीस इकसठ बीस बराबर सात सौ पचास डब्लू थ्री। इसके बराबर करेंगे तो ये हमारे पास जो मान आएगा वो तीन सौ चौरानवे दशमलव आठ दो छः। तो ये मान हमारे पास डब्लू थ्री का आ गया। चूँकि ये भार है और सब भार हमारे पास न्यूटन में है तो ये न्यूटन में आएगा। तो ये आ गया तीन सौ चौरानवे दशमलव आठ दो छः न्यूटन। ये हमारा इस प्रश्न का आंसर हो गया। उसके बाद हम हम अगला क्वेश्चन देखेंगे जो कि है हमारा दूसरा क्वेश्चन। ये चूँकि तीसरा नहीं है, ये है हमारा अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर दो। इस क्वेश्चन के लिए भी हम यहाँ पे आ, वही एग्जाम्पल सॉरी वही चित्र लेंगे और इसी की सहायता से हम प्रश्न को फिर से हल करेंगे। तो इसमें देखिए थोड़ा सा चेंज किया हुआ है क्वेश्चन में कि एक लीवर सुरक्षा वाल्व में वाल्व के स्पिंडल का व्यास, मतलब कि ये जो व्यास है वाल्व का, ये जो निचला सिरा है, सॉरी अब शायद दिखेगा आपको, ये जो निचला सिरा है इसका जो व्यास है वो चार सेमी है। तो हमारे पास जो जो चीज़ें हैं उसको नोट करेंगे हम। व्यास बराबर अर्थात डी बराबर हमको पता है चार सेंटीमीटर, उसका भार अर्थात जो वाल्व है, वाल्व के स्पिंडल का व्यास हो गया और वाल्व का जो भार है वो हमको पता है। तो जब हमारे पास व्यास है तो यहाँ पे हम तुरंत क्षेत्रफल ज्ञात कर लेंगे। क्षेत्रफल बराबर pi by four into D square. तो ये हमारे पास कितना हो गया, जीरो दशमलव सात आठ पाँच गुणे चार चौका सोलह। तो इसको हम हल करेंगे तो आएगा हमारे पास बारह दशमलव पाँच छः सेंटीमीटर स्क्वायर। ये हमारे पास क्षेत्रफल आ गया। उसके बाद हमको भार दिया हुआ है किसका, वाल्व का भार। वाल्व का भार अर्थात डब्लू वन हमको पता है, ये हो गया हमारा दस न्यूटन, ठीक है। यह लीवर के साथ आलंब से 10 सेंटीमीटर की दूरी पर जुड़ा हुआ है। अब यहाँ पे फिर से देखेंगे क्या कह रहा है ये कि आ, हाँ वाल्व जो है वो लीवर के साथ आलंब से 10 सेंटीमीटर की दूरी पर जुड़ा हुआ है। मतलब ये जो L1 दूरी है हमको दिया हुआ है कितना, L1 का मान हमको 10 सेंटीमीटर पता हो गया। फिर लीवर का भार 25 न्यूटन है, मतलब कि ये W2 25 न्यूटन दे दिया हमको, और उसका गुरुत्व केंद्र आलंब से 20 सेंटीमीटर की दूरी पर है। आलंब से अर्थात जो L2 है, L2 का मान हमको दे दिया 20 सेंटीमीटर।
फिर कह रहा है कि यदि आलंब से 60 सेंटीमीटर की दूरी पर, आलंब से 60 सेंटीमीटर की दूरी पर अब हम जाएंगे, इसको हम दूसरे कलर से देंगे। ये मान लीजिए दूरी जो है ये 60 सेंटीमीटर, 200 न्यूटन का बोझ लटकाया गया है, डब्लू थ्री हमको मिल गया 200 न्यूटन का। तो बॉयलर में दबाव ज्ञात कीजिए जिस पर वाष्प बाहर निकलेगी। तो हमको जो यहाँ से P का मान है, P का मान हमें ज्ञात करना है। तो P बराबर क्या होगा, इसको निकालना है। तो चलिए सबसे पहले हम वही आघूर्ण का सिद्धांत जो है हमारा, वही आघूर्ण का सिद्धांत लगाएंगे और प्रश्न को हल करेंगे। तो हमको सब चीज़ मिल गया, हमने सब कुछ इस चित्र में ही नोट कर दिया है। तो यहाँ पे हमने क्षेत्रफल ज्ञात कर लिया। अब हमको थोड़ा सा यहाँ पे जो हम पहले करते थे वही कर लेंगे कि दाब बराबर अर्थात P बराबर फोर्स अपान एरिया। तो यहाँ पे हमारे पास क्षेत्रफल इतना है, P हमारे पास नहीं, हमको नहीं पता है। तो यहाँ पे हम P इंटू क्षेत्रफल हमारे पास बारह दशमलव पाँच छः हो गया। ये हमारा क्या हो गया, ये हो गया बल F। ठीक है, अब हम आघूर्ण लेंगे। तो आघूर्ण बराबर, हाँ सॉरी, यहाँ पे हम नोट करेंगे कि बिंदु F के सापेक्ष आघूर्ण, बिंदु F के सापेक्ष आघूर्ण लेने पर, तो आघूर्ण लेंगे हम जैसे हमने एकदम बिल्कुल पहले केस में लिया था, इधर से राइट साइड से डब्लू थ्री, तो माइनस डब्लू थ्री इंटू जो कि हमारे पास 200 है, तो हम डायरेक्ट मान रखते हुए चलेंगे कि माइनस दो सौ गुणे दूरी हमारे पास है, हरे कलर से हमने 60 लिया था तो ये 60 हो गया, माइनस डब्लू टू हमारे पास 25 है, 25 गुणे 20 सेंटी। फिर हम लेंगे तीसरा minus W one, W one का मान हमको दिया हुआ है कितना, 10 दिया हुआ था, ये जैसे कि हमने नोट किया है, तो 10 गुणे ये जो दूरी है वो भी 10 है, तो ये 10 हो गया। उसके बाद ये फिर प्लस में नीचे की तरफ से जो लग रहा है बल गुणे लंबवत दूरी, तो बल हमारे पास P गुणा बारह दशमलव पाँच छः बल, ये जैसे हमने अभी कैलकुलेट किया, बल गुणे लंबवत दूरी हमारे पास यहाँ पे 10 है, तो 10 बराबर हो गया जीरो। अब हम इसको हल करेंगे, तो हल करेंगे हम तो हमें क्या मिलेगा, ये हो गया हमारा छः दूना बारह माइनस बारह पे दो एक तीन जीरो।
माइनस पच्चीस दूना पचास पचास पे एक जीरो माइनस सौ प्लस हाँ ये हो गया हमारा एक सौ पच्चीस दशमलव छः पी, ये जीरो आएगा तो एक अंक इधर चला जाएगा, ये ये हो गया हमारा। अब इन तीनों को हम क्या करेंगे, इन तीनों को जोड़ देंगे, एक रंग का चिन्ह होने के कारण माइनस, तो पाँच एक छः, ये बारह छः सौ हो गया, ठीक है, और प्लस एक सौ पच्चीस, एक सौ पच्चीस दशमलव छः पी बराबर जीरो, तो इसको हम इधर ही रहने देंगे, ये माइनस चिन्ह को हम ले जाएंगे इस साइड, एक सौ पच्चीस दशमलव छः पी बराबर एक सौ छब्बीस डबल जीरो, तो पी बराबर हमारे पास आएगा, भाग देंगे, भाग देने से हमको मिलेगा सौ दशमलव तीन एक आठ न्यूटन पर, चूँकि ये देखेंगे हम एम एम में था या दूरी हमारी थी सेंटीमीटर में, तो यहाँ पे न्यूटन पर सेंटीमीटर स्क्वायर में हमको दाब तीव्रता मिल गई, इसलिए दाब तीव्रता बराबर सौ दशमलव तीन एक आठ न्यूटन पर सेंटीमीटर स्क्वायर, ये हमारा आंसर हो गया। तो इस तरीके से हम आ, हमने देखा कि सुरक्षा जो वाल्व है उसमें जो आघूर्ण कैसे लेते हैं और आघूर्ण पर जो आधारित और प्रश्न हैं उनको हम कैसे हल करते हैं।